अभी अभी की ताजा खबर सेक्टर यूटिलाइजेशन ओफ आईसी एमार लैब्स एस फेसिलिटेटर फो मेडिकल रिसर्च और तीसरा ब्रेक आउट सेशन फार्मा इनोवेशन और मल्टी डिसिप्लिनरी कोर्सेज पर मेडिकल डिवाइसेज पर फोकस्ट होगा अब मैं आप सब की ओर से और मंत्राले की ओर से परमादर्निये प्रधान मंत्री महोदे से अनुरोद करता हूँ कि वे हमारा मार्क दर्शन करें अश्कार जी साथियो जमम हिल्थ केर की बात करते हैं तो इसे प्री कोविड एरा और पोस्ट पैंडेमिक एरा इसके विभाजन के साथ देखना चाहिए कोरोना ने पूरे विश्व को ये दिखाया और सिखाया भी कि जब इतनी बड़ी आपदा होती है तो सम्रुद्द देशों की विक्सित व्यवस्ताएं भी द्वस्त हो जाती है दुनिया का ध्यान पहले से कहीं ज़्यादा अब हिल्थ केर पर आया है लेकिन भारत की एप्रोच सिर्फ हिल्थ केर तक ही सिमीत नहीं बलकि हम एक कदम आगे बढ़कर वेलनेस के लिए काम कर रहे हैं इसलिए हमने दुनिया के सामने एक वीजन रखा है वन अर्थ वन हिल्थ यानि जीव मात्र के लिए चाहे वो इंसान हो एनिमल्स हो प्लांट्स हो सब के लिए एक होलिस्टीक हिल्थ केर की बात कहीं है कोरोना वैस्ट्विक महामारी ने हमें ये भी सिखाया है कि सप्लाई चेन कितना बड़ा महत्वपण विशे बन गया है जब पैंडेमिक पीक पर थी तो कुछ देशों के लिए दमाएं टीके मेडिकल डिवाइसीज ऐसी जीवन रक्षक चीजे भी दुरभागे से हत्यार बन गई थी बीते वर्षों के बजेट में भारत ने इन सभी विशव पर बहुत ध्यान दिया है हमें निरंतर कोशिश कर रहे हैं कि भारत की विदेशों पर निर्भरता कम से कम रहे ऐसे में आप सभी स्टेक्षोल्डर्स की बहुत बड़ी भूमिका है साथियों आजादी के बाद अनेक दशकों तक भारत में स्वास्त को लेकर एक इंटीग्रेटेड एप्रोच एक लॉंग टम वीजन की कमी रही हमने हेल्थ केर को सिरफ हेल्थ मिनिस्ट्री तक ही सिमित नहीं रखा है बलकि होल अब दे गवर्मेंट एप्रोच पर बल दिया है भारत में इलाज को एफोर्डेबल बनाना हमारी सरकार की सर्वोच्च प्राथिक्ता रही है आयुशमान भारत के तहट पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज को ये सुवीधा देने के पीशे हमारे मन में यही भाव है इसके तहट अभी तक देश के करोडों मरीजों के लगभग असी हजार करोड रुपिये जो बिमारी में उपचार के लिए खर्च होने वाले थे वो खर्च होने से बचे हैं अभी साथ मार्च को ही कल देश जन आउसदी दिवस मनाने जा रहा है आज देश भर में करीब नव हजार जन आउसदी केंद्र है इन केंद्रों पर बाजार से बहुत सस्ती कीमत पर दवाएं उपलब्द है इससे भी गरीब और मिडल क्लास परिवारों को लगभग सिर्फ दवाई खरीद करने में बीस हजार करोड रुपिय की बच्चत हुई है यानि सिर्फ दो योजनाव से ही अभी तक भारत के हमारे नागरीतों के एक लाग करोड रुपिय उनकी जीव में बच्चे हुई है साथियों गंबीर बिबारियों के लिए देश में अच्छे और आधुनिक हेल्थ इंफ्रा का होना उतना ही जरूरी है सरकार का एक प्रमुक फोकस इस बात पर भी है कि लोगों को घर के पास ही टेस्टिंग की सुविधा मिले प्रात्विक उप्चार की बहतर सुविधा हो इसके लिए देश भर में डेड़ लाख हिल्थ और वेलनेस सेंटर तयार हो रहे हैं इन सेंटर्स में डायबिटीज, कैंसर और हार्ट से जुड़ी गंभीर बिमारियों की स्क्रीनिंग की सुविधा है पी-म आईश्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्रक्टर मीशन के तहट क्रिटीकल हेल्थ इंफ्रा को छोटे शहरों और कस्बों तक ले जाया जा रहा है इससे छोटे शहरों में नए अस्पताल तो बन ही रहे हैं हेल्थ सेक्टर से जुड़ा एक पूरा एको सिस्टिम विक्सित हो रहा है इसमें भी हेल्थ एंटर्पेर्नर्स के लिए इन्वेस्टर्स के लिए प्रोफेश्नल्स के लिए अनेक नए अउसर बन रहे हैं साथियों हेल्थ इंफ्रा के साथ सरकार की प्राफ्विक्ता इसमें रिसोस पर भी है बीतो वर्षों में दो सो साथ से अधीक नए मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं इस वजह से मेडिकल की ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट सिटों के संख्या 2014 के मुकाबले यहने हम जब सत्ता में आये उसके पहले के मुकाबले में आज दो गुनी हो चुकी है आप भी जानते हैं कि सफल डॉक्टर के लिए सफल टेक्निशन भहुत आवशक है इसलिए इस वर्ष के बजेट में नर्सिंग शेत्र के विस्तार पर बल दिया गया है मेडिकल कॉलेजों के पास ही 157 नए नर्सिंग कॉलेज खोलना मेडिकल हुमन रिसोर्स के लिए बहुत बड़ा कदब है यह सिर्फ भारत के लिए ही नहीं बलकि दुनिया की डिमान को पूरा करने में भी काम आ सकता है साथियों स्वास्त सुविधा को सुलब और सस्ता बनाने में टेक्नोलोजी की भूमी का लगातार बढ़ रही है इसलिए हमारा फोकस हेल्थ सेक्टर में टेक्नोलोजी के अधिक से अधिक प्रयोग पर भी भी है डिजीटल हेल्थ आईडी के माध्यम से हम देश वास्यों को टाइमली हेल्थ केर की सुविधा देना चाहते है इस संजीवनी जैसे टेली कंसल्टेशन के प्रयासों से गर बैटे ही दस करोड लोग डॉक्टरों से ऑनलाइन कंसल्टेशन का लाप ले चुके हैं अब फाइवजी टेक्नोलोजी की वज़ा से इस सेक्टर में स्टार्ट अप्स के लिए भी बहुत संभावनाएं बन रही है ड्रोन टेक्नोलोजी की वज़़ से दबाओं की डिलिवरी और स्टेस्टिंग से जुड़े लोजिस्टिक में एक क्रांती कारी परिवर्तना आते दिख रहा है यह यूनिवर्शन हेल्ट केर के हमारे प्रयासों को बल देगा यह हमारे एंटर्परनर्स के लिए भी बहुत बड़ा आउसर है हमारे एंटर्परनर्स यह सुनिश्चित करें कि हमें कोई भी टेक्नोलोजी अब इंपोर्ट करने से बचना चाहिए आत्मनिर्भर बनना ही है हमें इसके लिए जरूरी इंस्टिटूशनल रिफॉंस भी कर रहे है फार्मा और मेडिकल डिवाइज सेक्टर में संभावनाओं को देखते हुए पिछले कुछ वर्षों में कई नई योजनाएं शुरू की गई है बल्क ड्रग पार्क की बात हो मेडिकल डिवाइज पार्क की व्यभस्ता विक्सित करने की बात हो पी एलाई जैसी योजनाव पर तीस हजार करोड से जादा का निवेश किया गया है मेडिकल डिवाइज सेक्टर में पिछले कुछ वर्षों में 12 से 14 परसंट की रेट से ग्रोध भी हो रही है आने वाले दो तिन वर्षों में ये मार्केट चार लाग करोड तक कहुंचने वाला है हमने भविष्य की मेडिकल टेक्नालोजी हाई हाई एंड मैनिफेक्टिरिंग और रिसर्च के लिए स्कील मैन पावर पर काम शुरू कर दिया है आई आई टी और दूसरे समस्ताओं में मेडिकल उपकरों की मैनिफेक्टिरिंग की ट्रेनिंग के लिए बायो मेडिकल इंजिनेरिंग या उसके जैसे दूसरे कोर्सेंस भी चलाये जाएंगे इसमें भी प्राइवेट सेक्टर की अधिक भागीदारी कैसे हो इंडस्ट्री, एकडेमिया और सरकार इन सब के बीच अधिक से अधिक तानवेल कैसे हो और इस पर हमें मिलकर के काम करना है थाथियों कभी कभी आपदा भी खुद को प्रूव करने का अउसर लेकर आती है इक कोवीड काल में फार्मा सेक्टर ने दिखाया है कोवीड काल में भारत के में फार्मा सेक्टर ने जिस प्रकार पोरी दुनिया का विश्वास हासिल किया है वो अभुद्पूर्वा है इससे हमें केपिटिलाइज करना ही होगा हमारी इस प्रतिष्ठा को हमारी सिद्धी को हमारे प्रतिष विश्वास को रती भर्मी आँच नहीं आनी चाहिए उपर से ज़्यादा विश्वास बढ़ना चाहिए Centers of Excellencies के मार्ध्यम से फार्मा में रिसर्च और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए नया प्रोग्राम लौंच किया जा रहा है इन प्रयासों से अर्थ विवस्ता को काफी मजबूती मिलेगी साथ ही रोजगार के नए अवसर भी पैदा होंगे आज इस सेक्टर का मार्केट साइज चार लाग करोड का है अगर इस में प्रावेट सेक्टर और एकडेमिय के साथ हम तालमेल बिठा लेते हैं तो ये सेक्टर दस लाग करोड को भी पार कर सकता है मेरा सुजाव है कि फार्मा इंडूस्ट्री इस ख्षेत्र में इंपोर्टन्ट प्रावरिटी इरिया की पहचान कर उसमें निवेश करें रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कई अन्य कदम भी उठाए हैं सरकार ने ICMR की कई लेप्स को युवां और रिसर्च इंडूस्ट्री के लिए खोलने का भी नेड़ने ले लिया है हमें देखना होगा कि और कौन से इसी तरह के इंफ्रासेक्टर है जिसे ओपन किया जा सकता है साथियों प्रिवेंटिव हेल्थ केर को लेकर सरकार के प्रयासों का बहुत प्रभाव हुआ है गंदगी से फैलने वाली बिमारीयों से बचाने के लिए स्वच्छ भारत अभ्यान हो प्रदूसित पानी से होने वाली बिमारीयों से बचाने के लिए जल जीवन मिशन हो ऐसे अनेक इनिशेटिव इनके बहतर प्रणाम आज देश के सामने आ रहे हैं इसी प्रकार कूपोशन एनीमिया हमारे देश की एक महत्वपुन समस्या भी है इसलिए हमने राष्ट्रिय पोशन मिशन शुरू गया और अब तो खुशी की बात है मिलेट्स यानि स्री अन्न जो की एक प्रकार से सूपर फूड है नूट्रेशन के लिए पोशन के लिए महत्वपुन फूड है और जो हमारे देश में बहुत स्वाभावी क्रिते हर घर उसे परिचित है यानि स्री अन्न पर भी बहुत अधिक बल दिया गया है भारत के प्रयासों के कारण ही इस वर्ष को सयुक्त राष्ट द्वारा इंटरनेशनल येर ओप मिलेट्स के रूप में मनाया जा रहा है पी-म मात्रुमंदना योजना और मिशन अंदरधनुस जैसे कारकमों से हम स्वस्थ मात्रुत्व और स्वस्थ बच्पन सुनिश्चित कर रहे हैं योग हो आयुर्वेद हो फीट इंडिया मूवमेंट हो इन्होंने लोगों को बिमारियों से बचाने में मदद की है भारत के आयुर्वेद से जुड़े प्रोडक्स की दिमांड पूरी दुनिया में बढ़ रही है भारत के प्रयासों से डब्लू एचो का ट्रिडिश्टनल मेडिसिन से जुड़ा ग्लोबल सेंटर भारत में ही बन रहा है इसलिए हेल्थ सेक्टर के स्टेक होल्डर से मेरा एक आग्रह है और खास करके आयुर्वेद के साथियों से आग्रह है एविडेंस बेज रिसर्च को हमें बहुत बढ़ाना होगा सिर्फ परणाम की चर्चा परियाप्त नहीं है प्रमान भी उतने ही आवशक है इसके लिए आविवेद के खेतर में काम करने वाले उद्दिम्यों को रिसर्च से जुड़े साथियों को जोड़ना होगा उनको आगे आने होगा साथियों आधुनिक मेडिकल इंफ्रास्रक्चर से लेकर मेडिकल यूमेन डिसर्स तक देश में हो रहे प्रयासों का बहुत बड़ा माध्यम बन रहा है साथियों सबका प्रयास से ही हम विक्सिद भारत में एक विक्सिद हेल्थ और वेलनेस इको सिस्टेम तयार कर सकते हैं इस वेबिनार में शामील होने वाले सभी लोगों से मेरा आग्रह है कि वो अपने सुझाव जरूर दे हम बजेट को तय समय सीमा में निर्धारित लक्ष के लिए निश्टिद रोड में अपके साथ अमल में लाएं सभी स्टेक वोल्डर को साथ ले करके चलें और अगले साल बजेट के पहले हम इन सपनों को धरातर पर उतारें इस बजेट संकल्प को धरातर उतालें इसमें आपके सुझाव चाहिए इसमें आपके बारिक अनुभव का लाप चाहिए मुझे विश्वास है कि आप सबका अनुभव आप सबके नीजी विकास के संकल्प देश के विकास के संकल्प के साथ जुड़ करके हम सामुहिक शक्ति से सामुहिक प्रयास से सिद्धी अवश्य प्राप्त करेंगे मेरी आपको बहुत-बहुत शुब कामना हैं धन्यवाद और ताजा खबर के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें धन्यवाद गेटवे न्यूज नेटवर्क टीम की तरफ से